नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Abhi Ki Duniya AKD चैनल में स्वागत है। आज 7 सितंबर 2021 को The Hindu Newspaper के एडिटोरियल सेक्शन की खबरों को पढ़ना शुरू करते हैं। तो आज के एडिटोरियल सेक्शन की जो सबसे बड़ी न्यूज़ है उसका टाइटल है the long end of the MNP. इसका हिंदी में शाब्दिक अर्थ होता है NMP का लंबा और छोटा, लेकिन यहाँ इसका कुछ और अर्थ है। इसका अर्थ है कि NMP के छोटे और बड़े परिणाम। तो चलिए इसे पढ़ना चालू करते हैं। यह आश्चर्य की बात है कि सरकार ने आम नागरिकों पर संपत्ति मुद्रीकरण के परिणामों का उल्लेख करने से परहेज किया है। 2021-22 के बजट में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने सार्वजनिक बुनियादी ढांचे पर संपत्तियों के संचालन के लिए सरकार के फैसले की घोषणा की थी। इसे नए बुनियादी ढांचे के निर्माण के लिए एक महत्वपूर्ण वित्त पोषण विकल्प के रूप में घोषित किया गया था। उन्होंने घोषणा की कि इस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए एक राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन NMP शुरू की जाएगी। कुछ ही महीने बाद NMP का अनावरण किया गया, जो दर्शाता है कि सरकार कई मूल संपत्तियों का मुद्रीकरण करके अगले चार वर्षों में छह लाख करोड़ रुपए जुटाने का इरादा रखती है। इस सरकार के शब्दकोश में संपत्ति मुद्रीकरण शब्द नया नहीं है। इसका उपयोग एयर इंडिया और अन्य सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों के प्रस्तावित विनिवेश के दौरान किया गया था। इस प्रकार संपत्ति मुद्रीकरण वास्तव में सरकारी स्वामित्व वाली संपत्ति का दूसरे नाम से निजीकरण है, भेद करने की कोशिश कर रहा है। शब्दावली में बदलाव का एक संभावित कारण निजीकरण शब्द से जुड़े मजबूत राजनीतिक उपक्रम हैं। नीति आयोग की दो खंड रिपोर्ट जो परिसंपत्ति मुद्रीकरण गाइड बुक के रूप में कार्य करती है, बताती है कि NMP मूल संपत्तियों के मुद्रीकरण के लिए एक सामान्य ढांचा विकसित करने में मदद करेगा और यह होगा निजीकरण से अलग करने में मदद करें। लेकिन क्या संपत्ति मुद्रीकरण और निजीकरण के बीच एक कार्यात्मक अंतर है? एक बहुत बड़ा प्रश्न है तो मैं पढ़ने जा रहा हूँ। नीति आयोग की रिपोर्ट में परिसंपत्ति मुद्रीकरण का वर्णन निष्क्रिय पूंजी को अनलॉक करने और इसे अन्य परिसंपत्तियों या परियोजनाओं में पुनर्निवेश करने के लिए निष्पादित संपत्तियों का हस्तांतरण के रूप में किया गया है, जो बेहतर या अतिरिक्त लाभ प्रदान करते हैं। हमारे विचार में परिसंपत्ति मुद्रीकरण से तीन प्रकार के प्रश्न हैं। सबसे पहले, मुद्रीकरण निष्क्रिय या प्रदर्शन के लिए पहचानी गई संपत्तियां क्या हैं? निश्चित रूप से वे दोनों सकते हैं। दूसरा, क्या देश के आम नागरिक कथित अतिरिक्त लाभ प्राप्त करने की उम्मीद कर सकते हैं? और अंत में, क्या सरकार करदाताओं की संपत्ति बेचने के बजाय संसाधन जुटाने के अन्य रास्ते तलाश सकती थी? सरकार ने निजी संस्थाओं को हस्तांतरित करने के लिए निष्पादित संपत्ति पहचान ये रणनीति और महत्वपूर्ण दोनों हैं। इनमें दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे छब्बीस हजार सात सौ किलोमीटर से अधिक राजमार्ग, 400 रेलवे स्टेशन, नब्बे यात्री ट्रेन, चार पहाड़ी रेलवे शामिल। इसके अलावा दूरसंचार, बिजली वितरण और पेट्रोलियम पेट्रोलियम उत्पादों।
और प्राकृतिक गैस पाइपलाइन में मौजूद सार्वजनिक क्षेत्र के बुनियादी ढांचे को NMP में शामिल किया गया है। यदि ऐसी संपत्ति की पेशकश नहीं की जाती तो क्या निजी क्षेत्र उन पर अधिकार हासिल करने में दिलचस्पी लेता? कुछ आंकड़े। NMP के तहत सरकार लंबी अवधि के पट्टों के माध्यम से परिपथ पर अधिकारों को पट्टे पर देने या बेचने का इरादा रखे, जो कि अग्रिम और या आवधिक भुगतान हो सकता है। इस प्रकार संस्थाओं में सरकार के हिस्से पट्टे पर देने या विनिवेश से अपेक्षित वित्तीय प्रवाह केंद्र सरकार के लिए एक बड़ा लाभ होगा, जो एक वित्तीय संकट की चपेट में है। 2020 के अंत में केंद्र सरकार का ऋण जीडीपी अनुपात 60 प्रतिशत से अधिक हो गया था, जो एक साल पहले अड़तालीस दशमलव छह प्रतिशत था। मौजूदा उम्मीदें हैं कि 2022 में यह आंकड़ा बासठ प्रतिशत के करीब होगा। इसको देखते हुए पी को संसाधन जुटाने और राजकोषीय गतिरोध से बाहर निकालने सरकार का महत्वपूर्ण प्रभाव। NMP के संबंध में वित्त मंत्री घोषणा का सबसे आश्चर्यजनक पहलू यह है कि सरकार ने देश के आम नागरिकों पर संपत्ति मुद्रीकरण के परिणामों का उल्लेख करने से परहेज किया है। इस मुद्दे को समझने के लिए दो स्पष्ट आयामों पर विचार की आवश्यकता है। सबसे पहले, संपत्ति जो पट्टे या विनिवेश के लिए पेश की जा रही है, वे सभी कर भुगतान करने वाली जनता द्वारा पर्याप्त के माध्यम से बना संचालन और प्रबंधन हिस्सेदारी। दूसरा, इन परिसंपत्ति का प्रबंधन अब तक सरकार और की एजेंसियों द्वारा किया जा रहा है, जो जनहित में काम और लाभ कमाने के विचारों के परिसर के जनता द्वारा ये शुल्क कंपनी राजमार्ग और रेलवे से लेकर और गैस प्रमुख उपयोगिताओं तक सब को चलाने के साथ इस देश के नागरिकों पर दोहरा लगे। पहले उन्होंने संपत्ति बनाने के लिए करों का भुगतान किया और अब करता शुल्क का भुगतान करें। हाँ, सरल कारण सार्वजनिक क्षेत्र निजी लाभ और शेयर धारक द्वारा प्राप्त काफी। दूसरे शब्दों में यह सामाजिक लाभ बल्कि रिटर्न जो कॉर्पोरेट्स को चलाता है। सरकार संपत्ति को कंपनी को स्थानांतरित तैयारी कर यह सुनिश्चित करने जिम्मेदारी है कि उपयोगिता शुल्क उपभोक्ताओं को बाजार से बाहर करते। महत्वपूर्ण आयाम कोर्ट स्पष्ट बताया। यह स्पष्ट है कि उपभोक्ताओं की रक्षा तभी की जा सकती है जब सरकार को माध्यम से लाभ अधिप्रवृत्त अंक लगा। उपयोगिताओं करण पिछले प्रकरणों प्रभावी विनियमन के बजाय नियामक कब्जा करने के उदाहरण हैं। के परिणाम स्वरूप उपभोक्ताओं का शोषण। उदाहरण देश की राजधानी बिजली प्रणाली कालीन कांग्रेस सरकार बिजली का और इसके परिणाम स्वरूप बिजली शुल्क से न केवल गरीबों को अधिक कीमत चुकानी पड़ी बल्कि वर्ग पर प्रभाव पड़ा। दस बिजली उपलब्ध कराना आम आदमी पार्टी चुनावी वादों को सिटी वाले बिजली लेकर पूरा किया। लेकिन राजदाताओं को इस बात का एहसास कम है कि सरकार जो टैक्स दी है कर मार्ग का प्रस्ताव सरकार द्वारा के साथ परिणाम एक प्रासंगिक प्रश्न यह है, क्या ऐसे अन्य रास्ता उपयोग साधन अंतराल को पाट किया एक संभावना कर राजस्व दो हजार उन्नीस बीस सत्तर दशमलव चार प्रतिशत पर अधिकांश उन्नत देश की तुलना में जीडीपी अनुपात अपेक्षा कम था। अनुपालन और खामी को दूर करने पर लंबे कर राजस्व संरक्षण तरीके के रूप एक बहुत कम किया गया है। जैसा कि उदाहरण बता दो हजार पाँच सरकार इलेक्ट्रॉनिक रूप से ऋण मुनाफा और भुगतान करो डेटा। आंकड़ों से पता चलता है कि 2005 में में 40 प्रतिशत कंपनियों ने घोषणा की वे कोई लाभ नहीं कमा रहे और यह आंकड़ा 2018-19 बढ़कर इक्यावन प्रतिशत से अधिक गया था। इसके अलावा 2005 एक करोड़ या उससे कम का मुनाफा कमाने वाली रिपोर्टिंग कंपनी का हिस्सा पचपन दो यह आंकड़ा घटकर तैंतालीस प्रतिशत रह गया था। यह संख्या केवल एक निष्कर्ष पर पहुँचती है, भारत की बड़ी कंपनियाँ कम मुनाफे की रिपोर्ट करने और कर के दायरे से बचने के लिए खामियों का फायदा उठा। लेकिन एक के बाद एक सरकारें इतनी उदार क्यों हो रही? सार्वजनिक क्षेत्र की दक्षता पर। नीति आयोग के अनुसार संपत्ति मुद्रीकरण कार्यक्रम का रणनीतिक उद्देश्य निजी क्षेत्र की पूंजी और क्षमता का दोहन करके सार्वजनिक क्षेत्र की संपत्ति में निवेश के मूल्य को अनलॉक करना है। नीति आयोग का उद्देश्य मानता है कि सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम अक्षम हैं, जो वास्तविकता के विपरीत। 2018-19 में जबकि में से 28 प्रतिशत उद्यम घाटे में चल रहे थे, बड़ी कंपनियों के लिए यह आंकड़ा इक्यावन प्रतिशत था। क्या यह मान लेना यथार्थवादी है कि परिसंपत्ति मुद्रीकरण कार्यक्रम दक्षता प्रदान करेगा? बातचीत के अंश थे विश्वजीत धर जी के साथ, जो कि Centre for Economic Study and Planning School of Social Sciences Jawaharlal Nehru विश्वविद्यालय नई दिल्ली में प्रोफेसर हैं। तो इसी के साथ एडिटोरियल की ये समाप्त हो पढ़ते हैं अगली न्यूज़ और न्यूज़ इसका टाइटल है A Taliban led Afghanistan and the Chinese conundrum. इसका हिंदी में मतलब है तालिबान के नेतृत्व वाला अफगानिस्तान और चीनी पहेली। तो चलिए इसे पढ़ना चालू करते हैं। Belt and the Road Initiative के लिए महत्वपूर्ण देश अफगानिस्तान को खाली करने का अमेरिका का कदम बीजिंग के लिए महँगा साबित हो सकता है। हाल के सप्ताह अफगानिस्तान में लोगों के लिए परेशान करने वाले रहे। छब्बीस अगस्त को काबुल हवाई अड्डे के बाहर एक विनाशकारी बम विस्फोट में कई लोग, सैनिक और नागरिक मारे गए। यह अपनी तरह का पहला मामला नहीं, इस क्षेत्र में कई बम विस्फोट हुए हैं, जिनमें से कुछ ही दिन पहले ग्वादर में चीनी नागरिकों को निशाना बनाया गया था। अफीम के व्यापार से संचालित और आदिवासी नेताओं द्वारा शासित अर्थव्यवस्था के लिए नया सामान अस्थिरता, लड़ाई समूहों या उसके बाद उफान, उदासी और कयामत द्वारा शासित होना तय। लंबे युद्ध के बाद लूट। वास्तव में संयुक्त राज्य अमेरिका ने अफगानिस्तान छोड़कर चतुर बदले में उसे जितना मिल रहा था उससे कहीं अधिक अफगान कब्जे की कीमत चुका रहा था। ब्राउन यूनिवर्सिटी यूएस का एक अनुमान बताता है कि 2001 के बाद से अमेरिका ने 2.26 ट्रिलियन डॉलर खर्च किए हैं, जिसमें से 1.5 ट्रिलियन डॉलर रक्षा पर खर्च किए। अफगान अर्थव्यवस्था फली फूली नहीं, इसकी 90 प्रतिशत आबादी अभी भी गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रही है, प्रतिदिन दो डॉलर से भी कम के साथ। केवल एक चीज जिसके बारे में अर्थव्यवस्था अब भी एक ही बघार सकती है, वह है अफीम और भाड़े के सैनिकों का उत्पादन करने की क्षमता। लेकिन फिर अफगानिस्तान में कुछ अन्य चीजें हैं जो मूल्यवान हैं। दुर्लभ पृथ्वी धातुएँ और तांबे के विशाल भंडार। विशेष रूप से चीनी इसे खुश होंगे क्योंकि उनके पास खुदाई करने की तकनीक है। वास्तव में तालिबान की वापसी को चीनी कूटनीति की जीत और संयुक्त राज्य अमेरिका के लिए एक पराजय के रूप में जाता।
1975 में वियतनाम युद्ध के अंत में साइगॉन की अमेरिका की प्रतीकात्मक निकासी के बराबर दरअसल चीन ने काबुल में अपने दूतावास चालू रखे हैं और इसके साथ साथ रूस, जब पश्चिमी दूतावास गायब हो गए हैं। इसके अलावा चीन ने belt and road initiative BRI निवेश को पूरा करने के लिए तालिबान के साथ लज रहा है और हमेशा के लिए सहयोगी पाकिस्तान के साथ अफगानिस्तान में चीनी उपस्थिति भारत के लिए अशुभ हो सकती। बीआरआई में महत्वपूर्ण कड़ी। अफगानिस्तान वास्तव में बीआरआई के लिए महत्वपूर्ण है। अफगानिस्तान पर भरोसा के बिना चीन पाकिस्तान कॉरिडोर में चीनी निवेश का बड़ा हिस्सा जोखिम में पड़ जाएगा। बीआरआई भारी बुनियादी के निवेश करते हुए केवल कई वर्षों का सफल संचालन से चुका सकता है। ऐसे प्रोजेक्ट में खर्च करना आसान होता है, लेकिन पैसा वापस पाना बेहद मुश्किल होता है। व्यापार की मात्रा जो नई सिल्क रोड के माध्यम से प्रवाहित होनी चाहिए वह बड़े पैमाने पर और दीर्घकालिक होनी चाहिए, अन्यथा इसमें पैसा और प्रयास खर्च होगा। वास्तव में चीनियों ने इस निवेश रणनीति को सफलतापूर्वक लागू किया और इसने दक्षिण पूर्व एशिया और अफ्रीका के संदर्भ में अच्छा काम किया। सबसे पहले दक्षिण पूर्व एशिया में उत्पादन की लागत कम होने का मतलब है कि चीनी कंपनियां अपने उत्पादन अड्डों को चीन के बाहर स्थानांतरित करके लाभ प्राप्त करती हैं। दूसरा, इन क्षेत्रों में निवेश का मतलब चीनी फर्मों के लिए बड़े बाजारों तक पहुंच और अधिक समान क्षेत्रीय विकास था। उदाहरण के लिए युन्नान प्रांत अपेक्षाकृत अविकसित कुनमिंग क्षेत्र एक व्यावसायिक केंद्र बन गया। तीसरा, चीनी कंपनियां अपने निर्यात पर लक्षित संरक्षणवादी उपायों से बच सकती हैं जब उन्होंने इसके बजाय दक्षिण पूर्व एशियाई देशों से निर्यात करना शुरू किया। चौथा, अफ्रीका और एशिया में निवेश ने चीन की कुछ ऊर्जा आवश्यकताओं को भी कम कर दिया है। इससे बीजिंग को सस्ती विदेशी ऊर्जा, तेल और, और खनिजों तक पहुंचने में मदद मिली है। चीनी फर्मों ने म्यांमार में जल विद्युत संयंत्र और एक थर्मल पावर स्टेशन का भी निर्माण किया है। चीन ने वियतनाम में बिजली और तांबा प्रसंस्करण माफ कीजिए ताजा प्रसंस्करण गतिविधियों में भी निवेश किया है। चीन अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मामले में भी उन्हीं रणनीतियों की नकल करना चाहता है। इन दोनों देशों में सफलता का अर्थ यह होगा कि चीन हाई स्पीड रेल लाइनों, पाइपलाइनों और समुद्री संपर्कों के माध्यम से हिंद महासागर के तटवर्ती और यूरेशिया के एक बड़े हिस्से को एक साथ लाने में सक्षम होगा। दुनिया के बाकी हिस्सों से जुड़ने का विचार विनिर्माण से बाहर निकलने, वैश्विक मूल्य श्रृंखलाओं में ऊपर जाने और उत्पाद डिजाइन और नवाचार पर ध्यान केंद्रित करना शुरू करने की चीन की आशंका से उपजा है। चीन सरकार के अनुसार बीआरआई के विकास से 4.4 अरब लोग प्रभावित होंगे और एक दशक के भीतर 2.5 ट्रिलियन डॉलर का व्यापार होगा। आतंक की छाया। लेकिन यहाँ दूसरा पहलू है। अफगानिस्तान और पाकिस्तान की तुलना दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्र।
संघ आसियान से नहीं की जा सकती है। काबुल और ग्वादर में हाल के आत्मघाती हमले एक संकेत हैं और यहाँ तक कि अल कायदा, दाएश और इस्लामिक स्टेट जैसे आतंकवादी समूहों के पुनरुत्थान का संकेत दे सकते हैं। आतंकवाद की उपस्थिति में कोई भी व्यवसाय नहीं पनप सकता है, खासकर जब तालिबान को पूर्वी तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट के लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर बनाने के लिए जाना जाता है। चीन के उइघुर प्रांत में सक्रिय एक आतंकवादी समूह अफगानिस्तान में समावेशी और शांतिपूर्ण विकास के लिए चीनी नेतृत्व की कितनी भी इच्छा क्यों न हो, वास्तव में चीजें बिल्कुल यहाँ तक कि पाकिस्तान को देखते हुए अफगानिस्तान से अपेक्षाकृत बेहतर देश चीनियों को समस्या का सामना करना पड़ रहा है। पाकिस्तान बीआरआई के तहत बनी चीन द्वारा वित्त पोषित ऊर्जा परियोजना को चुकाने में असमर्थ है। वंशवादी राजनीति और भ्रष्टाचार के कारण पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था लड़खड़ा गई। इसके शीर्ष पर सेना पर राजनीतिक वर्ग की अत्यधिक निर्भरता है। व्यावसायिक निर्णय आर्थिक रूप से संचालित नहीं होते हैं, बल्कि निहित स्वार्थों से प्रेरित होते हैं और सेना को गोली मार दी जाती है। यह मानने के अच्छे कारण हैं कि काबुल में तालिबान की वापसी चीनियों के लिए निराशा और कयामत लाएगी। तालिबान के शासक एकजुट नहीं हैं, जिससे कोई भी विश्वसनीय घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय नीतिगत भविष्यवाणियां करना असंभव हो गया है। अफीम निर्यात पर निर्भरता अफगानिस्तान को विश्व माफियाओं और भ्रष्टाचार के प्रति संवेदनशील बनाती है। इन सबका तात्पर्य यह है कि इसके अलोकतांत्रिक शासकों की तुलना चीन जैसी निरंकुशता से नहीं की जा सकती है, जिसमें एक अंतर्निहित चरित्र है। तालिबान नियंत्रित अफगानिस्तान में प्रतिबंध, विद्रोह, गुटीय युद्ध संभावित घटनाएं होंगी। ये मुद्दे कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, तुर्क और बीआरआई श्रृंखला में अन्य आवश्यक रिंगों तक फैलेंगे। व्यवधान के रूप में प्रतिबंध। इसके अतिरिक्त तालिबान पश्चिमी देशों के लिए दुनिया के सबसे कम स्वीकार्य शासक अभिजात वर्गों में से है। पश्चिमी शक्तियों द्वारा नियंत्रित विशाल बाजार चीन के लिए सबसे अधिक आकर्षक है। इसलिए अगले दशक में अफगानिस्तान से व्यापार को अवरुद्ध या प्रतिबंधित करने के संभावित यूरोपीय और अमेरिकी निर्णयों के बाद बीआरआई व्यापार प्रवाह रुकने और जाने का एक क्रम दिखेगा। अमेरिका और चीन के बीच अमित्र संबंधों को देखते हुए किसी भी बहाने को मूल रूप से उठाया जाएगा और व्हाइट हाउस द्वारा बीआरआई के साथ व्यापार को रोकने के लिए इस्तेमाल इसलिए बीआरआई में नकदी प्रवाह लगातार रुकावट के जोखिम का सामना करेगा। वित्तीय बाजार इस उम्मीद को शामिल करेगा और बीआरआई के शेष फंडिंग को और अधिक महंगा और प्रतिबंध कर देगा। शतरंज के खेल में अफगानिस्तान को खाली करने का अमेरिका का कदम वास्तव में चीन के लिए महंगा साबित Nilanjal Banik school of management Mahindra university Hyderabad साथ Guido Così institute of economics university के साथ हैं जो सेंट गैलन स्विट्जरलैंड में बड़ी न्यूज जिसका टाइटल है ट्रांजिशन incomplete, जिसका अर्थ है संक्रमण अधूरा। तो चलिए इसे पढ़ना चालू करते हैं। लीबिया के लड़ाकों को अपनी गुटबाजी को रोकने और देश के पुनर्निर्माण के लिए हाथ मिलाने की आवश्यकता है। लीबिया के पूर्व तानाशाह मुअम्मर गद्दाफी के बेटे अल सादी गद्दाफी की।
रिहाई ऐसे समय में हुई है जब त्रिपोली में एकता सरकार मिलिशिया को निरस्त्र करने, राज्य संस्थानों को संगठित करने और चल रहे संघर्ष को समाप्त करने के लिए चुनाव आयोजित करने की कोशिश कर रही है। श्री सादी के भाई सैफ अल इस्लाम, जिन्हें 2011 में नाटो के आक्रमण से उनके शासन को गिराए जाने के पहले गद्दाफी के उत्तराधिकारी के रूप में देखा गया था, ने जुलाई में संकेत दिया था कि वह राष्ट्रपति के लिए निर्धारित दिसंबर के चुनाव में चुनाव लड़ेंगे। श्री सादी पर 2011 में प्रदर्शनकारियों के खिलाफ किए गए अपराधों का आरोप लगाया गया था और अपराधियों ने गद्दाफी परिवार का समर्थन करने वाले आदिवासी बुजुर्गों के साथ बातचीत के बाद कथित तौर पर उन्हें मुक्त करने का फैसला किया। हम सुलह हासिल किए बिना आगे नहीं बढ़ सकते, नामित प्रधानमंत्री अब्दुल हमीद दबीबा ने ट्विटर पर लिखा। गद्दाफी के निधन के बाद से तेल समृद्ध उत्तरी अफ्रीकी देश में बहुत कम शांति देखी गई। नाटो ने तब अपनी सेना को हटाने के लिए विभिन्न मिलिशिया समूहों को वायु शक्ति के साथ मदद की, लेकिन एक बार जब शासन गिरा तो वे एक दूसरे से लड़ने लगे। लीबिया ने एक संक्रमण सरकार की स्थापना की थी, लेकिन वह पूरे देश में सत्ता जुटाने में विफल रही। जल्द ही दो सरकारें थीं, त्रिपोली राजधानी में और पूर्व में टोब्रुक में। त्रिपोली सरकार, जिसमें मुस्लिम ब्रदरहुड की लीबियाई शाखा एक हिस्सा थी, जो कतर और तुर्की का समर्थन प्राप्त करती थी, जबकि टोब्रुक सरकार, जो खुद को देश में इस्लामी उग्रवाद के प्रतिकार के रूप में पेश कर रही, को संयुक्त अरब अमीरात और मिस्र का समर्थन प्राप्त था। लीबिया अराजकता में डूब गया। 2019 में खलीफा हफ्तार अपने मिलिशिया के साथ टोब्रुक सरकार का समर्थन करने वाले पाखंडी जनरल ने त्रिपोली पर कब्जा करने के लिए एक सैन्य अभियान शुरू किया। उन्होंने पूरे देश को अपने नेतृत्व में लेने और एक स्थिर सरकार स्थापित करने का वादा किया, लेकिन त्रिपोली सरकार ने तुर्की सहायता से उसकी सेना का मुकाबला किया, जिसके कारण दोनों गुटों ने पिछले साल संयुक्त राष्ट्र की मध्यस्थता वाले युद्ध विराम को स्वीकार किया। इस साल मार्च में वे त्रिपोली में एक एकता सरकार स्थापित करने के लिए सहमत हुए, जो चुनाव कराएगी और गृह युद्ध से देश के संक्रमण को सुनिश्चित करेगी। छह महीने बाद इस तरह के शांतिपूर्ण संक्रमण के कोई स्वस्थ संकेत नहीं हैं। सभी दलों ने शुरुआत में दिसंबर में चुनाव कराने पर सहमति जताई थी, लेकिन ऐसा करने के लिए संवैधानिक ढांचे पर अभी सहमति नहीं बन पाई है। संघ विराम के बावजूद मिलिशिया के बीच लगातार लड़ाई एक और गंभीर समस्या है। सरकार मिलिशिया को राष्ट्रीय सेना में एकीकृत करने में सक्षम नहीं है। पूर्व में श्री हफ्तर की सेना एक समानांतर संस्था बनी हुई है। लीबिया के अधिकारियों के पास नागरिक संघर्ष से मुक्त एक स्थिर राज्य का निर्माण करने के लिए पुराने शासन की दुम सहित सभी गुटों को एक रफ्तार लाने के अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं है। लेकिन शांतिपूर्ण परिवर्तन सुनिश्चित करने का कोई भी प्रयास देश के नए अभिजात वर्ग की अपनी गुटबाजी को दूर करने और राष्ट्र के पुनर्निर्माण के लिए हाथ मिलाने की तत्परता पर निर्भर करेगा। नागरिक संघर्ष से मुक्त एक स्थिर राज्य का निर्माण करना लेकिन शांतिपूर्ण परिवर्तन सुनिश्चित करने का कोई भी प्रयास देश के नए अभिजात वर्ग की अपनी गुटबाजी को दूर करने और राष्ट्र के पुनर्निर्माण के लिए हाथ मिलाने की तत्परता पर निर्भर करेगा। नागरिक संघर्ष से मुक्त एक स्थिर राज्य का निर्माण करना, लेकिन शांतिपूर्ण परिवर्तन सुनिश्चित करने का कोई भी प्रयास देश के नए अभिजात वर्ग की अपनी गुटबाजी को दूर करने और राष्ट्र के पुनर्निर्माण के लिए हाथ मिलाने की तत्परता पर निर्भर करेगा। यहाँ पर ये जो लाइन लिखी हुई है, अर्थ है कि शांतिपूर्ण सुनिश्चित करने की खातिर जो अभिजात वर्ग हैं उनको अपनी गुटबाजियों को दूर करना होगा और एक दूसरे के साथ एकता के साथ रहना होगा। तो इसी के साथ एडिटोरियल की ये न्यूज़ समाप्त होती है। बढ़ते हैं अगले न्यूज़ की ओर। एडिटोरियल की अगली न्यूज़ जिसका टाइटल है From fighters to rulers. चलिए इसे पढ़ना चालू करें। सेनानियों से शासकों तक तालिबान को स्वतंत्रता अधिकारों का सम्मान दिलाने के लिए भारत को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर अपनी आवाज़ का इस्तेमाल करना चाहिए। घोषणा को दो बार टालने के बाद तालिबान के प्रवक्ताओं ने कहा कि उन्हें इस सप्ताह अफगानिस्तान में एक नई सरकार की उम्मीद है। तालिबान के बंदूकधारियों के काबुल में घुसने और राष्ट्रपति अशरफ गनी के भाग जाने के तीन सप्ताह से अधिक समय के बाद देरी पर कुछ अटकलें लगाई गई हैं, जबकि कुछ ने कहा है कि तालिबान पंजशीर के अंतिम होल्ड आउट प्रांत पर नियंत्रण करने की प्रतीक्षा कर रहे थे और अन्य ने यह भी सुझाव दिया कि 9/11 की बीसवीं वर्षगांठ के समय के साथ कुछ प्रतीकात्मकता जुड़ी हुई। वास्तविक कारण अंतर प्रतीत होता है। सरकार की संरचना और संरचना पर तालिबान के विभिन्न गुट, विशेष रूप से हेलमंद, कंधार में तालिबान नेतृत्व और दोहा में राजनीतिक कार्यालय के बीच मतभेदों को अधिक उदारवादी चेहरे के रूप में देखा जाता है। साथ ही मूल अफगान तालिबान नेतृत्व और पाकिस्तान स्थित हक्कानी नेटवर्क एक नामित आतंकवादी इकाई के बीच। जॉकिंग कथित रिपोर्ट पर, माफ कीजिए, जॉकिंग कथित तौर पर कैबिनेट विभागों, चौंतीस प्रांतों में राज्यपालों की नियुक्ति, शहरों पर नियंत्रण और गैर तालिबान अफगान नेताओं को शामिल करने की संभावना पर मतभेदों की खबरें तेज हो रही। अफगानिस्तान आईएसआई प्रमुख लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद की काबुल में उपस्थिति के बारे में माना जाता है कि यह सरकार गठन में दरार को पूरा करने का एक प्रयास था। मतभेदों के आधार पर तालिबान के अफगानिस्तान के अपने अधिग्रहण को मजबूत करने और एक इस्लामी एजेंडे को लागू करने के लिए धक्का और अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से मान्यता प्राप्त करने की इच्छा और इसके निरंतर वित्तीय समर्थन के बीच संघर्ष है। परिणाम न केवल अफगानिस्तान के भविष्य की कुंजी है, बल्कि नई सरकार के साथ नई दिल्ली के जुड़ाव की भी कुंजी है। कोई भी सरकार जो हक्कानी समूह को प्रमुख पद देती है, भारत के लिए अफगानिस्तान में कूटनीति या विकास परियोजनाओं में भूमिका निभाना मुश्किल बना देगा। पिछले आतंकी हमलों को देखते हुए पाकिस्तान के साथ साथ चीन के लिए कोई भी खुली भूमिका जो नई दिल्ली के लिए लाल झंडे उठाएगी। मोदी सरकार ने घोषणा की कि वह अब भी तालिबान को शामिल कर रही है। पिछले हफ्ते दोहा में सार्वजनिक रूप से स्वीकृत बैठक के साथ एमईए का कहना कि उसने अफगानिस्तान में भारतीयों की सुरक्षा पर चिंता व्यक्त की और यह सुनिश्चित किया कि भारत में हमलों के लिए अफगान धरती का उपयोग न किया जाए। इससे आगे तालिबान के साथ कोई भी जुड़ाव नई शक्ति संरचना की संरचना पर निर्भर करता है और अफगानिस्तान में नई सरकार प्रतिनिधित्व अधिकारों और संयुक्त राष्ट्र एजेंसियों को विकास की निगरानी करने की अनुमति देने के मामले में अंतर्राष्ट्रीय अपेक्षाओं के लिए कितनी उत्तरदायी है। इसके लिए भारत को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर अपनी आवाज का जबरदस्त इस्तेमाल करना चाहिए। इसमें नए शासन को मान्यता देने के लिए यूएनजीए और यूएनएससी में किसी भी कदम को रोकना और तालिबान नेताओं को 1988 प्रतिबंध समिति, जिसका अध्यक्षता भारत करता है, में तब तक रोकना या छूट देना शामिल है जब तक कि तालिबान शासन अनुपालन करने की इच्छा नहीं दिखा। इसी के साथ एडिटोरियल समाप्त होती है। बढ़ता एडिटोरियल की अगली बड़ी न्यूज जिसका टाइटल है Spirit of federalism lies in consultation. चलिए इसे पढ़ना शुरू करते हैं। संघवाद की भावना परामर्श में निहित है। राज्यों को विश्वास में लिए बिना एक तरफा कानून सड़कों पर और अधिक विरोध दिखेंगे। हाल ही में विभिन्न सरकारों ने संविधान की सातवीं अनुसूची की समवर्ती सूची में विषयों पर महत्वपूर्ण कानूनों के अधिनियमन में केंद्रीय एकपक्षवाद के बारे में चिंता व्यक्त की। केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने कहा कि समवर्ती सूची के विषयों पर राज्यों के साथ चर्चा से परहेज करते हुए केंद्र सरकार एक तरफा कानून बनाना संघवाद के सार में नहीं आता। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने अन्य मुख्यमंत्रियों से केंद्र सरकार द्वारा राज्य और समवर्तियों के तहत शक्तियों को हड़पने के खिलाफ मुद्दे को उठाया। केरल विधानसभा ने सर्वसम्मति से बिजली संशोधन विधेयक 2020 के खिलाफ एक प्रस्ताव पारित किया, जबकि तमिलनाडु विधानसभा ने विवादास्पद कृषि कानूनों के खिलाफ एक प्रस्ताव पारित। लगभग एक साल पहले संसद ने राज्यों से परामर्श किए बिना कृषि कानूनों को पारित किया था। अनिवार्य रूप से राज्य सूची से संबंधित प्रविष्टि चौदह कृषि खंड से संबंधित कानूनों को संसद द्वारा समवर्ती सूची में प्रविष्ट सैंतीस व्यापार और वाणिज्य खंड का हवाला देते हुए पारित किया गया था। सुप्रीम कोर्ट के विभिन्न फैसलों के अनुसार बॉम्बे राज्य बनाम एफ एन बलसारा मामले से शुरू होकर यदि कोई अधिनियम राज्य सूची को सौंपे गए मामलों में से एक के अंतर्गत आता है और रोजगार के बाद समवर्ती या संघ सूची में से किसी भी प्रविष्टि के साथ सुलह संभव नहीं है, पिथ और पदार्थ का सिद्धांत राज्य विधानमंडल के विधायी क्षेत्र को प्रबल होना चाहिए। कृषि कानून संसद द्वारा पारित किए गए, भले ही उसके पास कृषि से निपटने के लिए विधायी ऐसे मामले में परामर्श की कमी जो आंतरिक रूप से लाखों किसानों से संबंधित है, ने बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शन किया, जो संयोग से अभी भी भारत में सड़कों पर जारी है। अस्थायी कानूनों की अतिरिक्त जब इस साल की शुरुआत में संसद द्वारा प्रमुख बंदरगाह प्राधिकरण अधिनियम 2021।
इक्कीस पारित किया गया था। यहाँ तक कि गोवा में भारतीय जनता पार्टी शासित राज्य सरकार ने भी कानून पर आपत्ति जताते हुए कहा था कि इसे स्थानीय कानूनों के अतिरेक हो जाएगी, जिसमें शामिल है Goa town and country planning act, Goa नगर पालिका एक्ट, गोवा पंचायत राज एक्ट, गोवा भूमि विकास और भवन निर्माण विनिमय 2010 और गोवा भूमि राजस्व संहिता। जब गैर प्रमुख बंदरगाहों की बात आती है तो कानून का क्षेत्र समवर्ती सूची की प्रविष्टि इकतीस में स्थित है। भारतीय बंदरगाह अधिनियम 1908 के अनुसार, जो वर्तमान में गैर प्रमुख अंदर माफ कीजिए बंदरगाहों से संबंधित क्षेत्र को नियंत्रित करता है, छोटे बंदरगाहों को विनियमित और नियंत्रित करने की शक्ति राज्य सरकारों के पास बनी। हालाँकि नया मसौदा भारतीय बंदरगाह विधेयक 2021 गैर प्रमुख बंदरगाहों के नियोजन, विकास और विनियमन से संबंधित शक्तियों को समुद्री राज्य विकास परिषद एमएसडीसी को हस्तांतरित करके यथास्थिति को बदलने का प्रस्ताव करता है, जो कि संघ द्वारा अत्यधिक नियंत्रित है। ओडिशा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केरल जैसे तटीय राज्यों ने उस विधेयक पर आपत्ति जताई है जिसमें गैर प्रमुख बंदरगाहों के संबंध में राज्य सरकार की शक्ति को जब्त करने का प्रस्ताव है। पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु और केरल जैसे विभिन्न राज्य भी बिजली संशोधन विधेयक 2020 के खिलाफ आगे आए हैं। बिजली से संबंधित क्षेत्र समवर्ती सूची की प्रविष्टि 38 के लिए खोजा जा सकता है। इस क्षेत्र को विनियमित करने की शक्ति राज्य विद्युत नियामकों माफ कीजिए नियामकों आयोगों एसईआरसी के पास ही थी, जो कि राज्य सरकार द्वारा नियुक्त व्यक्तियों द्वारा स्पष्ट रूप से संचालित है। हालाँकि प्रस्तावित संशोधन एक राष्ट्रीय चयन समिति की स्थापना के साथ नियामक व्यवस्था को सिर से पैर तक बदलने का प्रयास करता है, जिसमें केंद्र सरकार द्वारा नामित सदस्यों का वर्चस्व है, जो एसईआरसी में नियुक्तियाँ करेगा। इसके अलावा संशोधन में बिजली की बिक्री, खरीद या ट्रांसमिशन से संबंधित अनुबंध के तहत दायित्वों के प्रदर्शन के संबंध के मामलों पर अधिकार क्षेत्र रखने वाले एकमात्र प्राधिकरण के रूप में केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त विद्युत अनुबंध प्रवर्तन प्राधिकरण ई की स्थापना का प्रस्ताव है। वास्तव में बिजली क्षेत्र को विनियमित करने की शक्ति राज्य सरकार से छीन ली जाएगी। यह अन्य प्रस्तावित परिवर्तनों के अलावा जिसमें राज्य सरकार की मंजूरी के बिना निजी क्षेत्र में प्रवेश की सुविधा के लिए लाइसेंसिंग व्यवस्था को बदलना शामिल। चिंता का कारण। केंद्र सरकार का तेजी से समवर्ती सूची के विषयों पर हाथ बढ़ाना गंभीर चिंता का विषय है, क्योंकि संविधान का संतुलन अब उसके सिर पर है। भारत सरकार अधिनियम 1935 में परिकल्पित मॉडल को भारत के संविधान निर्माताओं द्वारा अपनाया गया था और कुछ विषयों को उनके संबंध में संघ और राज्य विधानमंडलों को समवर्ती शक्तियाँ देकर समवर्ती सूची में रखा गया था। समवर्ती सूची के क्षेत्र संघ और राज्यों के लिए समान हित के होने थे और इन विषयों पर कानून बनाने को संघ के साथ साझा किया जाना ताकि पूरे देश में कानून में एकरूपता हो। हालाँकि संविधान सभा के सदस्य के टी एम अहमद इब्राहिम साहेब बहादुर के सबसे बुरे डर में से एक अब सच हो गया है। केंद्र सरकार की मनमानी के कारण समवर्ती सूची के विषयों को विषयों को समय के साथ संघ सूची में स्थानांतरित कर दिया गया है। सरकारिया आयोग की रिपोर्ट ने विशेष रूप से सिफारिश की थी कि पारस्परिक परामर्श और सहयोग की प्रक्रिया के माध्यम से समवर्ती या अतिव्यापी अधिकार क्षेत्र के सभी क्षेत्रों में नीति और कार्रवाई का समन्वय होना चाहिए। इसलिए दोहरी प्रणाली के सुचारू और सामंजस्यपूर्ण कामकाज की एक पूर्वापेक्षा है। यह भी सिफारिश की गई केंद्र सरकार समवर्ती सूची के तहत शक्तियों का प्रयोग करते हुए राष्ट्रीय नीति के बुनियादी मुद्दों में एकरूपता सुनिश्चित करने के उद्देश्य तक सीमित है और अधिक। संविधान के कामकाज की समय के लिए राष्ट्रीय आयोग एनसीआरडब्ल्यूसी या वेंकटचलैया आयोग ने सिफारिश की थी कि संविधान के अनुच्छेद दो के तहत स्थापित अंतर राज्य परिषद के माध्यम से राज्यों के साथ व्यक्तिगत और सामूहिक परामर्श किया जाना चाहिए। जैसा कि सुप्रीम कोर्ट ने खुद एस आर बोम्मई बनाम भारत संघ मामले में आयोजित किया था, राज्य केवल संघ के उपांग नहीं है। केंद्र सरकार को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि राज्यों की शक्ति को ना कुचला जाए। संविधान निर्माताओं का इरादा यह सुनिश्चित करना था कि लोक कल्याण की रक्षा की जाए और इस हितधारकों सुनने में सहकारी संघवाद का सार परामर्श और संवाद में निहित है और राज्यों को विश्वास में लिए बिना एक तरफा कानून सड़कों पर अधिक विरोध का कारण बनेगा। ये जो आप चित्र देख रहे हैं, ये चित्र है उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में सोमवार को कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों के विरोध प्रदर्शन के तहत एक बैठक में शामिल लोगों की है और बातचीत थी मुकुंद पी उन्नी जी के साथ, जो सुप्रीम कोर्ट में वकालत करने वाले वकील के साथ। ये न्यूज़ समाप्त अगली न्यूज़ जिसका टाइटल है ऑप्शन फॉर केरला। तो चलिए इसे पढ़ना चालू करते हैं। केरल के लिए एक नुस्खा। राज्य की कोविड 19 प्रतिक्रिया में कुछ बदलाव आवश्यक हैं। केरल चर्चा में है लेकिन बुरे कारणों से। कोविड 19 केस लोड बढ़ रहा है, परीक्षण सकारात्मक दर टीपीआर और संचयी मृत्यु गणना कोई राहत नहीं दिखाती है। राज्य में 24 अगस्त को वायरस के कारण संचयी मौतें अपने पड़ोसियों तमिलनाडु चौंतीस हजार सात सौ इकसठ और कर्नाटक सैंतीस हजार एक सौ चौरासी की तुलना में केवल उन्नीस हजार सात सौ सत्तावन है। लेकिन जब कुल जनसंख्या के लिए समायोजित किया जाता है तो केरल में प्रति मिलियन मृत्यु दर अधिक होती है। टीकाकरण कवरेज पर अधिक ध्यान और अपर्याप्त घरेलू संगरोध और अलगाव के उपाय इसके कारण हो सकते हैं। ये सभी संकेतक अपने मजबूत सार्वजनिक स्वास्थ्य प्रणाली और समुदाय से जुड़े रोग निगरानी उपायों के माध्यम से 2020 में पहली लहर के दौरान इसके उत्कृष्ट केस रोकथाम उपायों और इसकी कम केस मृत्यु दर सीएफआर के बावजूद हैं। केरल द्वारा अपनाए गए तरीके विश्व स्तर पर सुस्थापित उपाय हैं। उत्परिवर्ती डेल्टा संस्करण और जनता के लापरवाह रवैये के कारण राज्य एक उछाल के दौर से गुजर रहा है। कोविड उपयुक्त व्यवहार और टीकाकरण को रोकने के लिए महत्वपूर्ण है। राज्य को आक्रामक परीक्षण, जीनोमिक मैपिंग, नए संक्रमणों के लिए टीपीआर और सीएफआर की निगरानी और पिछले संक्रमणों या सामुदायिक प्रसारण का आकलन करने के लिए सीरो सर्वेक्षण करना चाहिए। इसे बेहतर पारदर्शिता के लिए मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री द्वारा प्रतिदिन नहीं तो साप्ताहिक ब्रीफिंग आयोजित करना जारी चाहिए। राज्य को कुछ नीतिगत त्रुटियों को भी स्वीकार करना पड़ता है, जिसमें विधानसभा चुनाव और त्योहारों के दौरान अपने गार्ड को ढीला करना शामिल है। परीक्षण रणनीति बदलें। केरल की परीक्षण रणनीति रैपिड एंटीजन टेस्ट आरएटी पर अधिक निर्भर है, जिसमें reverse transcription polymerase chain reaction RTPCR परीक्षण की तुलना में 60 प्रतिशत परीक्षण शामिल हैं। यह केंद्र सरकार द्वारा भेजी गई एक टीम द्वारा किया गया एक महत्वपूर्ण अवलोकन था। ऐसा इसलिए होना चाहिए क्योंकि राज्य में आरटीपीसीआर परीक्षण की क्षमता प्रतिदिन केवल पचहत्तर हजार है और 25 अगस्त को ही एक लाख पैंसठ हजार दो सौ तिहत्तर नमूनों का परीक्षण किया गया था। लेकिन यदि कोई आरएटी नकारात्मक है तो पुष्टि के लिए अनिवार्य आरटीपीसीआर परीक्षण का सख्ती से पालन नहीं किया जाता है। इसके अलावा कई झूठे नकारात्मक जाल से बच जाते हैं। अधिकांश आरटीपीसीआर परीक्षण मामले का पता लगाने के बजाय ड्यूटी फिर से शुरू करने और यात्रा उद्देश्यों के लिए प्रमाणन के माफ कीजिए प्रमाणन के लिए किया जाता है। तमिलनाडु की तरह आरएटी को सख्ती से रोकना एक आदर्श परिदृश्य होगा। इस मामले में राज्य को आरटीपीसीआर परीक्षण के लिए पर्याप्त उपकरणों के साथ अधिक परीक्षण केंद्रों की आवश्यकता होगी। निजी या सरकारी क्षेत्र में इस नई प्रयोगशालाओं की क्षमता निर्मित करना एक तत्काल आवश्यकता है। अधिकतर पड़ोसी राज्यों से भी अनुरोध कर सकते हैं कि वे अपने प्रयोगशाला उपकरणों की वापसी योग्य आधार पर उधार। समझ आ गया है कि फायर ब्रिगेड आग पर काबू पाने के साथ साथ जान बचाने और हताहतों की संख्या को कम करने पर भी समान ध्यान दे। राज्य को संपर्क ट्रेसिंग, परीक्षण और टीकाकरण दोनों के लिए कर्मचारियों और संसाधनों को सावधानीपूर्वक विभाजित करना होगा। प्रारंभिक आपूर्ति संबंधी चिंताओं को दूर करने के बाद टीकाकरण गति पकड़ रहा है। केरल ने टीके की पहली खुराक का लगभग पचहत्तर प्रतिशत और दोनों खुराकों का अट्ठाईस प्रतिशत कवरेज हासिल कर लिया है। इस टीकाकरण की होड़ का मामले का पता लगाने और रोकथाम में हानिकारक प्रभाव पड़ा। अब इस बात की जरूरत है कि टीकाकरण की जिम्मेदारी junior public health nurse JPHN, स्वास्थ्य पर्यवेक्षकों और स्टाफ नर्सों और कुछ डॉक्टरों को सौंपी जाए। मान्यता प्राप्त सामाजिक स्वास्थ्यकर्ताओं, आशा, क्षेत्र पर्यवेक्षकों, रैपिड रिस्पांस टीमों और डॉक्टरों को रोग सूचक रोगियों की जांच, नमूना संग्रह, संपर्क अनुरेखण और सक्रिय निगरानी पर ध्यान देना चाहिए। पहली लहर के दौरान प्रचलित टेलीफोनिक अनुवर्ती गायब हो रहे हैं। टीकाकरण पर सभी ध्यान देने के साथ संपर्क अनुरेखण को अनदेखा करना बुद्धिमान या घरेलू संगरोध और संदिग्ध रूप से प्रभावी लॉकडाउन और रात्र के कर्फ्यू के बजाय संस्थागत में लौटने का भी अच्छा समय है। स्वास्थ्य प्रणाली पर भारी पड़ने वाले उत्परिवर्ती वेरिएंट के साथ जल्द ही उछाल आ सकता है। अतिरिक्त गहन देखभाल इकाई आईसीयू और सी ओ वी I D nineteen यानी कि कोविड नाइन्टीन अस्पताल के कर्मचारियों को जुटाना और उन्हें आरक्षित डालना। चौबीस घंटे के भीतर किसी भी जिले के किसी भी अस्पताल में ले जाया जा सकने वाले वेंटिलेटर और ऑक्सीजन सिलेंडर जैसे उपकरणों की फ्लोटिंग असेंबली भी तैयार। कोविड नाइन्टीन अस्पतालों और जिला मुख्यालय अस्पतालों में कौशन और इस प्रबंधकता का समान जारी रहे। तरल चिकित्सा ऑक्सीजन उत्पादन इकाई और वाहक इजरायल मामलों में वृद्धि का सामना कर रहा है और वहां के वैज्ञानिकों ने ए वाई पॉइंट वन टू वंश के रूप में जाना जाने वाला डेल्टा संस्करण का एक नया उपवर्ग पाया है। अभी के लिए केरल में क्या हो रहा है और बिहार और उत्तर प्रदेश में क्या नहीं हो रहा है, यह महामारी विज्ञान के रहस्य हमें किसी जवाब मिल सकता है। बातचीत थी डॉक्टर के आर एंटनी के साथ, जो एक बाल रोग विशेषज्ञ हैं, सार्वजनिक स्वास्थ्य सलाहकार और स्वतंत्र मॉनिटर राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन में। के साथ एडिटोरियल की ये न्यूज़ समाप्त होती है। बढ़ते अगली अगली न्यूज़ जिसका टाइटल है social media can not replace proper news journalism. चलिए इसे पढ़ना चालू करते हैं। सोशल मीडिया उचित समाचारता की जगह नहीं ले सकता है। हाल के रुझानों ने पत्रकारिता को आग के हवाले कर दिया है। पिछले सौ वर्षों में अंतर्राष्ट्रीय भारतीय मीडिया पारंपरिक और अब नया मीडिया संख्या और प्रभाव में तेजी बढ़ा है। इस वर्ष जैसा कि हम भारत में पत्रकारिता शिक्षा के शताब्दी वर्ष को चिन्हित करते हैं, पत्रकारिता शिक्षा की आवश्यकता पहले कभी नहीं थी जैसा कि अब है, जिसमें विघटन के नए खतरे उभर रहे हैं और कोविड नाइन्टीन संकट से पता चलता है कि जानकारी वास्तव में एक जीवन रक्षक है। भारत में पत्रकारिता शिक्षा का अनुशासन ब्रिटिश कार्यकर्ता एनी बेसेंट द्वारा 1920 के दशक में किया गया था, जब उन्होंने मद्रास के अद्यार में राष्ट्रीय विश्वविद्यालय में पत्रकारिता पर एक पाठ्यक्रम शुरू किया था। अब लगभग 900 भारतीय कॉलेज और संस्थान जनसंचार और पत्रकारिता कार्यक्रम चला रहे हैं। तो यहाँ पर यह ध्यान देने वाली बात है कि भारत में पत्रकारिता शिक्षा का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया था? तो यह ब्रिटिश कार्यकर्ता एनी बेसेंट द्वारा उन्नीस सौ बीस के दशक में किया गया था। और कहाँ किया गया था? महाराष्ट्र के अड्यार में राष्ट्रीय विश्वविद्यालय में पत्रकारिता पर एक पाठ्यक्रम शुरू करने के साथ। पिछले दो दशकों में हमने वाणिज्यिक मीडिया में तेजी देखी है और कई डिजिटल पत्रकारिता मंच उभरे हैं जिसने नागरिक पत्रकारिता के लिए भी रास्ते खोले हैं। इन सभी कारकों ने पत्रकारिता में प्रमाणित पाठ्यक्रमों की आवश्यकता को और बढ़ा दिया है। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को।
का जनादेश प्रेस की स्वतंत्रता और सूचना के मुक्त प्रवाह को कायम रखता है। चुनौती यह सुनिश्चित करना है कि इस प्रवाह में उच्च गुणवत्ता वाली जानकारी शामिल हो। इसलिए पत्रकारिता शिक्षा को मजबूत करने के लिए यूनेस्को का लंबे समय से काम है। हमारा मानना है कि पेशेवर समाचार मीडिया जनहित के संरक्षक के रूप में कार्य करता है। नागरिक महत्वपूर्ण जानकारी के अभाव में अपनी नागरिकता का प्रयोग और आनंद नहीं ले सकते हैं, जो अच्छी तरह से प्रशिक्षित पत्रकार प्रदान करने के लिए बेहतर स्थिति में हैं। लोकतंत्र, संवाद और विकास को बढ़ावा देने के लिए मीडिया प्रणालियों की क्षमता को सामने लाने के लिए पेशेवर पत्रकारिता मानक आवश्यक हैं। हालांकि हम देखते हैं कि हाल के रुझानों में पत्रकारिता को आग के हवाले कर दिया है। कई कारक संचार परिदृश्य को बदल रहे हैं, पत्रकारिता की गुणवत्ता, प्रभाव और विश्वसनीयता के बारे में सवाल उठा रहे हैं। इस संदर्भ में यूनेस्को ने 2014 में पत्रकारिता शिक्षा में उत्कृष्टता के लिए ग्लोबल इनिशिएटिव की स्थापना की, ताकि पत्रकारिता के अफ्रीकी स्कूलों को हमारे समर्थन के दौरान सीखे गए पाठों का लाभ उठाया जा सके और उन्हें वैश्विक पत्रकारिता पर शिक्षा के लिए हमारे समर्थन के व्यापक संदर्भ में लागू किया जा सके। इसमें तेजी से बदलती दुनिया की चुनौतियों के जवाब में नई साक्षरता के विकास का समर्थन करना शामिल था। हमने जलवायु परिवर्तन, डेटा पत्रकारिता, ज्ञान पत्रकारिता आदि जैसे मुद्दों पर पाठ्यक्रम विकसित करने के लिए विशेषज्ञों को इकट्ठा किया। हमारा सबसे हालिया प्रकाशन एक पुस्तिका पत्रकारिता, फेक न्यूज़ और दुष्प्रचार था, जो एक ऐसा मुद्दा है जिसे सभी परिचित हो गए। यह सब पत्रकारिता शिक्षा के दृढ़ीकरण के पक्ष में है। कई हितधारकों को हाथ मिलाना चाहिए और प्रयासों में तेजी लानी चाहिए। इसमें मीडिया हाउस और मीडिया प्रशिक्षण संस्थान, सरकारें और अन्य भागीदार शामिल हैं। यह स्पष्ट है कि कई स्कूल जिन्हें यूनेस्को ने वर्षों से समर्थन दिया है, वे मजबूत हो गए हैं और उत्कृष्टता के पत्रकारिता स्कूलों के वैश्विक नेटवर्क का एक रणनीतिक हिस्सा बनने के लिए एक बड़ी क्षमता हासिल कर ली है। जहां तक वैश्विक पत्रकारिता शिक्षा के मूल्यों को मजबूत करने का सवाल है, हमने एक लंबा सफर तय किया है, लेकिन अभी भी बहुत कुछ करने की जरूरत है। हमें विशेष रूप से गुणवत्ता के मुद्दों और कुछ शैक्षणिक संस्थानों द्वारा छात्रों के शोषण को संबोधित करना चाहिए। इसका उद्देश्य सभी तक पहुंच सुनिश्चित करते हुए मीडिया प्रशिक्षण की गुणवत्ता में लगातार सुधार करना होना चाहिए। दूसरी महत्वपूर्ण चिंता संचार और सूचना प्रौद्योगिकी गतिशील प्रकृति से संबंधित है, जो मीडिया परिदृश्य को नया आकार दे रही है। सोशल मीडिया उचित समाचार पत्रकारिता के उत्पादन जगह नहीं ले सकता, भले ही वे समय और विज्ञापन के लिए बहुत गंभीरता से प्रतिस्पर्धा करते हों। इस संबंध में हम राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के कार्यान्वयन को एक अवसर के रूप में देखते हैं। यह हमें मीडिया शिक्षा को समग्र, बहुविषयक और नवीनतम तकनीकी प्रगति के समावेशी बनाने के लिए प्रोत्साहित करता है। हमें निश्चित रूप से इन चुनौतियों को ध्यान में रखते हुए अपनी शिक्षण तकनीक को विकसित करना चाहिए। बातचीत थी एरिक फॉल्ट के साथ, जो बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल और श्रीलंका को कवर करने वाले यूनेस्को नई दिल्ली क्लस्टर कार्यालय के निदेशक। तो इसी के साथ ही समाप्त होती। पढ़ते हैं अगले।
अगली न्यूज़ है Lucknow floods. तो चलिए इसे पढ़ना शुरू करते हैं। लखनऊ बाढ़, ये आज से 50 साल पहले 7 सितंबर 1971 की घटना है। उत्तर प्रदेश सरकार के एक आधिकारिक प्रवक्ता ने कहा कि लखनऊ में अभूतपूर्व बाढ़ से पच्चीस हजार से अधिक लोग प्रभावित हुए हैं, जिसमें नागरिक और सेना के अधिकारियों द्वारा संयुक्त बचाव और निकासी अभियान में कम से कम बीस हजार लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया है। प्रवक्ता ने संवाददाताओं को बताया कि गोमती नदी का जलस्तर अभी भी बढ़ रहा है और अधिकारी स्थिति से निपटने के लिए सभी कदम उठा रहे हैं। आज मध्य रात्रि से कुछ समय पहले पानी का जलस्तर एक सौ बारह दशमलव दो मीटर था, जो नदी कल नापे गए स्तर एक सौ दस दशमलव पाँच तीन मीटर के खतरे के निशान से एक दशमलव सात शून्य मीटर अधिक था। इक्यानबे और मोहल्लों में निवासियों को निकालने की व्यवस्था की जा रही थी। अब तक अट्ठावन मोहल्लों को साफ किया जा चुका है। आधिकारिक प्रवक्ता ने बताया घाघरा, टोंस, सरजू, गोमती, गंगा और सरायनी नदियों के लगातार बाराबंकी, आजमगढ़, बहराइच, गोंडा, लखनऊ, जौनपुर, सुल्तानपुर, वाराणसी और सीतापुर जिले कुल मिलाकर 50 जिलों के सत्ताईस हजार तीन सौ एक गाँव बाढ़ और भारी बारिश से प्रभावित हुए। बीस हजार लोगों को सुरक्षित स्थानों पर स्थानांतरित करने के अलावा 2000 से अधिक मवेशियों को सूखे स्थानों पर हटा दिया गया है। कम से कम 14 निकासी शिविर खोले गए। खाली कराए गए लोगों को स्कूल, कॉलेजों जैसे सार्वजनिक भवनों में ठहराने के अलावा राशन, मिट्टी का तेल और जलाऊ लकड़ी उपलब्ध कराने की व्यवस्था की गई। नवीनतम आधिकारिक बाढ़ बुलेटिन के अनुसार राज्य के विभिन्न जिलों से मौतों के 11 और ताजा मामलों के साथ मरने वालों की संख्या बढ़कर दो सौ सैंतीस हो गई। तो इसी के साथ ये न्यूज़ समाप्त होती है। बढ़ते हैं अगले अगली न्यूज़ जिसका टाइटल है Bengal Council, जिसका हिंदी में मतलब परिषद। यह आज से 100 साल पहले 7 सितंबर 1921 की घटना है। तो चलिए इसे पढ़ना चालू करते हैं। बंगाल परिषद में आज महिला मताधिकार प्रस्ताव पर चर्चा फिर से शुरू हुई। दो घंटे से अधिक समय तक चली बहस व्यवहारिक रूप से एक तरफा थी। आज 12 वक्ताओं में से केवल एक ने समर्थन किया और बाकी ने प्रस्ताव का विरोध किया। उन्होंने प्रस्ताव का मुख्य रूप से इस आधार पर विरोध किया कि प्रस्ताव समय से पहले अनुचित अव्यवहारिक था और इसकी उपयोगिता साबित नहीं हुई थी। सभी संशोधनों को वापस लेने के बाद मूल प्रस्ताव को वोट के लिए रखा गया और इसे अस्वीकार कर दिया गया। सैंतीस वोटिंग के लिए और छप्पन इसके खिलाफ मतदान हुआ। बंगाल विधान परिषद ने बंगाल की वित्तीय कठिनाइयों को प्रस्तुत करने और विशेष वित्त सहायता का दावा करने के लिए वायसराय को वित्त सदस्य, एक मंत्री और दो आधिकारिक सदस्यों से युक्त एक प्रतिनियुक्ति भेजने का संकल्प लिया। इसी के साथ ही ये न्यूज़ समाप्त होती है। बढ़ते हैं अगले न्यूज़ की ओर। अब हम पहुंच चुके हैं एडिटोरियल की सबसे अंतिम न्यूज़ जिसका टाइटल है। तो इस DATA POINT में आप देख सकते हैं कि दुनिया के विभिन्न देशों में कोविड 19 के दौरान हुई मौतों को प्रेजेंट किया गया है। इसके साथ ही भारत के विभिन्न राज्यों में विशेष रूप से शीर्ष 11 राज्यों में हुई मौतों के आंकड़ों को प्रस्तुत किया गया है। और साथ ही साथ नीचे आप ग्राफ में देख सकते हैं कि किस राज्य में कितनी अधिक रजिस्टर्ड मौतें हुई हैं जिन्हें मेडिकली सर्टिफाई किया गया था और जिनकी प्रतिशतता 10 प्रतिशत से कम थी। तो ये ग्राफ यहाँ पर रिप्रेजेंट किया गया है। तो आप इस पेज का स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसे कायदे से पढ़ने समझने की पूरी पूरी कोशिश कीजिएगा। इसी के साथ ही The Hindu newspaper के एडिटोरियल सेक्शन की सभी खबरों की समाप्ति होती है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और नमस्कार।